नमस्कार, स्वागत है आपका GROUND REPORT में। मैं हूँ Amrita Rai. GROUND REPORT में अक्सर हम आपको वो गुमनाम खबरें दिखाते हैं जिन पर मीडिया की नज़र नहीं जाती है। आज की कड़ी में हम आपको दिखाएँगे बीएचयू के सर सुंदर लाल अस्पताल में एक के बाद एक मरीजों की मौत से कैसे मचा हड़कंप, और साथ ही आपको ये भी दिखाएँगे कि देश में जानवरों के अस्पताल का क्या है हाल और एक जुनूनी इंसान की कहानी जिसने बदली वर्सोवा बीच की रंगत। लेकिन सबसे पहले आज की सुर्खियाँ। बीएचयू के अस्पताल में मरीजों की मौत पर विवाद जारी, प्रशासन ने बेहोशी की दवा पर डाला दोष, पीड़ित परिवारों का डॉक्टर्स पर लापरवाही बरतने का आरोप। खस्ता हाल है पशु अस्पताल, इलाज का सही इंतजाम नहीं, चौवालीस हजार जानवरों पर सिर्फ एक डॉक्टर। ओडिशा के Kalahandi में भीषण जल संकट, ज्यादातर हैंडपंप बंद, तीस फीसदी से ज्यादा ट्यूबवेल सूखे। और नकदी की कमी बनी किसानों की मुसीबत, फल बेच, फसल बेचने के बाद लगाना पड़ता है बैंकों के चक्कर, उपज का वाजिब दाम मिलना हुआ मुश्किल। GROUND REPORT की पहली खबर बनारस के सर सुंदर लाल अस्पताल की है। जी हाँ, बनारस का सर सुंदर लाल अस्पताल आ, इलाके में तो माना जाता है कि वो एम्स की बराबरी करता है, लेकिन इन दिनों वहां पर ऑपरेशन थिएटर में एक के बाद एक हुई मौतों से हड़कंप मचा हुआ है। यहां तक कि 10 मरीजों को, अ, ऑपरेशन थिएटर में ऑपरेशन करने के बाद गंभीर हालत में आईसीयू में भी भर्ती कराना पड़ा। जांच बैठी और जांच रिपोर्ट भी आ गई, लेकिन इस बीच में 3 दिन तक सर सुंदर लाल अस्पताल का ऑपरेशन थिएटर बंद रहा। आइए देखते हैं बीएचयू के इस अस्पताल की कहानी।
बीएचयू के सर सुंदरलाल अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर में मरीजों की मौत से लोग गुस्से में हैं। लोगों का आक्रोश सड़कों पर भी दिखा। बीते 6 और 7 जून को तीन मरीजों की मौत हो गई थी, जबकि छह दूसरे मरीजों को आईसीयू में भर्ती कराना पड़ा था। अस्पताल प्रशासन ने आनन फानन में 9 जून से 11 जून तक ऑपरेशन थिएटर बंद करा दिया। मरीजों की मौत की जांच के लिए सात सदस्यों की समिति बनाई गई। इस टीम ने अपनी रिपोर्ट में आशंका जताई कि मरीजों की मौत की वजह बेहोशी की दवाओं में गड़बड़ी हो सकती है।
जो दो संदेह व्यक्त किए कि ये हो सकता है गैस की वजह से हो या आइसोफ्लोरेन की वजह से हो। गैस की टेस्टिंग के लिए जहां GOVERNMENT ऑथराइज एजेंसी है, हम लोग प्रयास करें उनसे कंटेक्ट करके गैस की टेस्टिंग कराएंगे। और दूसरा आइसोफ्लोरेन नामक दवा जो है, हम कोशिश करें कि अस्पताल खुद प्रोक्योर करेगा, अपने लेवल पे सीधे हम खरीदेंगे और ऑपरेशन थिएटर्स में मरीजों के लिए उपलब्ध कराएंगे।
लेकिन मृतकों के परिजनों का आरोप है कि डॉक्टरों की लापरवाही से मरीजों की जान गई। उनका ये भी कहना है कि बिना पोस्टमार्टम किए शवों को बाहर भेज दिया गया।
जो भी मैं हुआ था कोई अच्छा नहीं किया गया था। अच्छा किया होता तो हमारा मरीज बच जाता।
पोस्टमार्टम की मांग आपने की होगी?
बहुत किए थे, दस बार रिपीट पता नहीं क्यों नहीं कराया गया।
क्यों नहीं कराया गया?
लोग बोला कि आप लोग बानी है, जल्दी लेकर जाइए।
ये मामला कई दिनों से चर्चा में है और अब राजनीतिक दलों ने भी इसमें दखल दिया है।
मैं समझता हूँ कि ये बीएचयू पूरी पूरी सेंट्रल GOVERNMENT के अधीन है और इस पर मैं प्रधानमंत्री से निवेदन करूंगा कि इस पर कठोरतम कार्रवाई करें।
पोस्टमार्टम न कराना एक संशय की ओर जाता है और एक जांच और संदेह दोनों और बढ़ जाते हैं। और जो भी इसमें दोषी हों, अगर दोषी हों तो किसी कीमत पर उनको बख्शा नहीं जाएगा।
Drug controller general of India ने घटना की जांच के आदेश दिए हैं। ऑपरेशन थिएटर में इस्तेमाल में लाई गई दवाओं की तहकीकात के लिए उसने केंद्रीय टीम भेजने का फैसला किया है। वाराणसी से ground report, Rajya Sabha TV.
और बीएचयू में मेडिकल सुपरिंटेंडेंट ओपी उपाध्याय साहब इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं। उपाध्याय साहब, अपना वक्त निकालने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हम ये जानना चाहते हैं कि जैसा कि तमाम यहाँ पर मरीजों के परि-, परिजन जो हैं वो पूछ रहे हैं कि आखिर उनके, अ, उनके पेशेंट्स का पोस्टमार्टम क्यों नहीं किया गया, आप लोगों ने क्यों नहीं पोस्टमार्टम पर ध्यान दिया?
हेलो हेलो। देखिए, ऐसा है कि उन जिनके दो मरीजों की मृत्यु हुई सात तारीख को, तो हम लोगों ने बिल्कुल निवेदन किया, उनको समझाने की पूरी कोशिश की।
हम्म। जी।
हमने डॉक्टरों से कहा कि उनसे कहिए कि पोस्टमार्टम कराएं, उससे दो फायदे होते हैं। एक तो है ये पता लगेगा कि क्यों मृत्यु हुई, कहाँ गलती हुई, अगर गलती हुई है तो।
हम्म। जी।
दूसरा, इससे आगे के केसेस के लिए भी एक तरह से सबक मिलता है।
हम्म।
मगर ये दोनों ही परिजन किसी भी सूरत में तैयार नहीं हुए।
हम्म। हम्म।
वो रोग आ भी रहे थे, उनके घर की सदस्यों की मृत्यु हुई थी, तो डॉक्टरों ने हमें सूचित किया कि सर ये लोग तैयार नहीं हो रहे हैं और इन्होंने बॉडी ले ली।
हम्म। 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 हम्म।
अब हम लोग जो है, अगर इन्हें ये आपत्ति थी कि अगर, अगर इनका ये आरोप है कि डॉक्टरों ने जबरदस्ती भेज दिया, अभी किसी ने एफ आई आर किया कि हमें पोस्टमार्टम चाहते नहीं कराया, तो ये बात तो उस वक्त भी ये कर सकते थे, बाहर जाते, थाने जाते और पोस्टमार्टम के लिए जिद करते, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये इनका आफ्टर थॉट है और कुछ लोगों की साजिश के तहत ये कर रहे हैं। लेकिन लेकिन हम लोग अब एक नीति बनाने जा रहे हैं।
जी। चलिए, ये हो सकता है कि कुछ लोग साजिश के तहत ये सब कहलवा रहे हों उनसे, लेकिन आप ये बताइए कि ये जो आप लोगों की अंदरूनी रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट में क्या सामने आया है, किसकी किसकी वजह से ये मौत हुई?
देखिए, सामने ये आया है, जी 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 ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है जो हमने तीन मरीज़ खोए।
और दूसरी बात मैं ये भी जानना चाहती हूँ उपाध्याय जी, उपाध्याय जी मेरे मेरे सवाल सुन लीजिए। दूसरी बात मैं ये भी जानना चाहती हूँ कि आप लोगों के हिसाब से कुल कितने मरीजों की मौत हुई, कितने लोगों को आईसीयू में भरना भर्ती कराना पड़ा, कौन-कौन से विभाग में ये घटनाएं हुई, इसका जिक्र, इसका ब्यौरा अगर दे सकें आप।
जी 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 जी। देखिए, हमारे यहाँ कुल छह मरीज़ आठ मरीज़ ऐसे अफेक्टेड हुए और तीन की एक की मृत्यु हुई जो एडवांस कैंसर यूरिनरी ब्लैडर का था, जिसका पाँच घंटे ऑपरेशन हुआ छह तारीख को। जब उसकी मृत्यु हो गई तो डॉक्टरों को ये लगा जो ऑपरेशन वाले थे कि शायद पाँच घंटे तक लंबा ऑपरेशन चला, इसलिए शायद ये मरीज़ सस्टेन नहीं कर पाया।
हम्म।
उस दिन उन्होंने कोई संदेह नहीं रखा।
जी।
उन्हीं डॉक्टर साहब के दूसरे मरीज़ की हालत दूसरे दिन जब वो ऑपरेशन किए, एक पथरी था किडनी में, और जब उसकी हालत बाद में बिगड़ी ऑपरेशन के बाद, तो वो हमारे पास सात तारीख को तीन, और हमने तुरंत जांच के आदेश दिए और एक तीसरे व्यक्ति की भी मृत्यु हुई।
हम्म।
ये तीन मृत्यु हुई टोटल, एक छह तारीख को और दो हुई सात तारीख को, और आठ मरीज़ जो गंभीर हुए तुरंत हम लोगों ने उन्हें बचाने की कोशिश की और लकीली हम उन्हें बचा पाए।
हम्म। जी।
उनमें दो मरीज़ घर जा चुके हैं ठीक होके, छह अभी भी आईसीयू में हैं, उन्हें हम पूरी मुफ़्त में इलाज विलाज कर रहे हैं और उनमें सुधार हो रहा है।
हम्म। उपाध्याय जी, उपाध्याय जी, मीडिया खबरों में मैंने ये भी पढ़ा कि अस्पताल में सप्लाई होने वाली गैस में रिसाव की वजह पहले भी सामने आ चुकी है और रिसाव की वजह से इमरजेंसी वार्ड में एक बार विस्फोट भी हो चुका है, कुछ पहले के ऑपरेशन भी प्रभावित हुए हैं, कुछ मरीजों ने अपनी आंख भी खो दी।
जी जी मैं मैं बता जी
इस तरह की मीडिया रिपोर्ट्स आई, मैं नहीं जानती हूँ कितनी सच्चाई है, लेकिन अगर अगर कहीं अस्पताल में गैस का रिसाव हो रहा है तो क्या उसको कंट्रोल करने के लिए कोई उपाय किया गया?
नहीं नहीं
और दूसरी बात, दूसरी बात मीडिया में एक और भी आई जिसमें भी मैं आपकी, आपसे राय जानना चाहती हूँ कि अस्पताल परिसर में दवाओं की जो दुकान खोली गई, वो उन्हीं दवाओं की दुकान से लोग दवाएं खरीदते हैं जिसमें कि गड़बड़ी की शिकायत पाई जा रही है, तो उन दवाओं की दुकान पर संस्थान की तरफ से क्या कोई कार्रवाई की जा रही है?
देखिए, जहां तक गैस रिसाव बात है बिल्कुल गलत है। जो पिछला विस्फोट हुआ था इमरजेंसी में, वो जो एयर कंडीशनिंग लगी थी उसका एक जो पंप होता है इनका जो है वो वो ब्लास्ट हुआ था, जिसमें टेक्निकल फ्लॉ था उस कंपनी की ओर से, जिसे हम लोगों ने ब्लैकलिस्ट किया, उस पर कार्रवाई हो रही है।
जी। हम्म।
जहां तक सवाल इस बार नाइट्रस ऑक्साइड को ब्लेम किया गया है, हमें भी संदेह हुआ, कमेटी ने कहा हो ना हो नाइट्रस ऑक्साइड में इम्प्योरिटी हो।
हम्म।
देखिए, ये ग्लोबली साइंटिफिक ट्रूथ है।
हम्म।
फैक्ट ये है कि नाइट्रस ऑक्साइड से इस तरह की मौतें विश्व में और जगहों पे भी हुई हैं, INDIA में भी कई अस्पताल में हुई हैं।
हम्म।
ये ये नोन फैक्ट है और इसलिए नाइट्रस ऑक्साइड के लिए संतुलन रखते हुए ऑपरेशन अगर नहीं होता, कहीं कुछ गड़बड़ी होती है या गैस में कोई प्योरिटी होती है तो ऐसी मृत्युएं होती हैं।
हम्म। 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 तो आप लोगों ने ऑपरेशन थिएटर को तीन दिनों तक बंद क्यों रखा, अगर कोई गड़बड़ी नहीं थी, अगर कोई गलती नहीं थी तो?
इसलिए हम लोगों ने नहीं नहीं, हम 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 ये नहीं करें कोई गड़बड़ी नहीं थी। जब मृत्यु हुई तो प्रिकॉशन के तौर पे हम कोई और रिस्क नहीं लेना चाहते थे।
हम्म।
हमने तुरंत जांच समिति बैठाई और हम लोगों ने ऑपरेशन बंद किए, जांच हुई, उसमें संदेह आया दो चीजों पे।
जी। हम्म।
मोस्ट लाइकली नाइट्रस में हो सकता है कोई गड़बड़ी हो, तो नाइट्रस को हम लोग सील कर दिए और हम लोग उसकी जांच के लिए व्यवस्था कर रहे हैं, जहां GOVERNMENT की ऑथराइज एजेंसी हो वहां भेजेंगे, जिला प्रशासन में सहयोग कर रहा है।
जी।
दूसरा लगा आइसोफ्लोरेन गैस जो दवा लगती है उससे हो, वो अफसर ड्रग कंट्रोलर की ओर से, लोकल अथॉरिटी की ओर से, जहां जहां से दवाएं आई हैं वो चूंकि दवा गैस बन के यूज हो जाती है, इसलिए वो सैंपल्स जो, जो बैच नंबर है उसे सील किया गया है, वो जांच का विषय है, जांच हो रही है और हम लोगों ने वैकल्पिक व्यवस्था करके ऑपरेशन शुरू कर दिया।
जी जी जी। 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 हमें उम्मीद है कि आने वाले दिनों में इलाके के मरीजों को इस तरह की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। आप लोग इसका पर्याप्त ध्यान रखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे बातचीत करने के लिए ओपी उपाध्याय जी। तो अभी आपने देखा कि बनारस में इंसानों के चिकित्सालय का क्या हाल है। अब आपको दिखाते हैं पशु चिकित्सालयों का यानी veterinary hospitals का हाल। हमारे संवाददाता अनु दीवान ने ऐसे ही एक अस्पताल का दौरा किया और पेश की है ये रिपोर्ट।
सुमन इलाज के लिए अपने पालतू कुत्ते को हरियाणा के फरीदाबाद के इस सरकारी अस्पताल में ले आई, लेकिन यहाँ ना तो कोई कमरा है ना ही स्ट्रेचर खाली था, तो इलाज अपनी गाड़ी में ही करवाना पड़ा।
हम तो यही उम्मीद करते हैं कि इनके लिए भी वैसे ही होना चाहिए अरेंजमेंट जैसे इंसानों के लिए होता है, क्योंकि हम इनके साथ रह रह के ना ये हमें फील ही नहीं होता कि ये जानवर है, एक इंसान जैसे ही लगने लग जाते हैं। तो इनके लिए कोई भी ऐसे हॉस्पिटल होना चाहिए ट्वेंटी फोर आवर्स की सर्विस हो।
फरीदाबाद के रहने वाले सुनील एक मार्केटिंग कंपनी में काम करते हैं। दो महीने पहले इनके पालतू कुत्ते की मौत हो गई। उनका कहना है कि उसकी मौत बीमारी से नहीं बल्कि सही इलाज न मिल पाने के कारण हुई। अब सुनील रोजाना सुबह ऑफिस जाने से पहले थोड़ी देर इस अस्पताल में आ जाते हैं, यहाँ के जानवरों के साथ खेलने के लिए।
यहाँ कम से कम जो हमें फैसिलिटीज़ मिलनी चाहिए, अगर हम प्राइवेट में ले जाते हैं तो कम से कम दो ढाई हज़ार से कम वहाँ ट्रीटमेंट होता नहीं इनका। और यहाँ जो ट्रीटमेंट होनी चाहिए कम से कम 24 घंटे फैसिलिटीज़ मिल जाए कि इमरजेंसी में अगर हम उसको भर्ती फर्स्ट एड दे दें तो कम से कम उसकी लाइफ बचा सकें।
इस अस्पताल की हालत देखकर आप चौंक गए होंगे। यहाँ डिस्पेंसरी तो है, लेकिन दवाओं की एक शीशी भी नहीं है। अस्पताल भी अधमरे हाल में है। दरअसल यहाँ के डॉक्टर बताते हैं कि ये सरकारी अस्पताल काफी पुराना है। इस अस्पताल को गाय, भैंस, घोड़े जैसे बड़े जानवरों के इलाज के लिए खोला गया था, लेकिन यहाँ ज्यादातर कुत्ते, बिल्ली जैसे छोटे जानवरों का ही इलाज होता है। डॉक्टर इलाज के नाम पर दवा लिख कर दे देते हैं, क्योंकि उनके पास छोटे जानवरों के इलाज की सुविधा नहीं है। बड़े जानवर तो यहाँ आते नहीं।
कोई दिक्कत नहीं, हम प्रिस्क्राइब कर देते हैं जो हमारे पास अवेलेबल है लार्ज एनिमल में से उसकी कुछ डोज स्मॉल एनिमल के छोटी करके लगा देते हैं, बाकी प्रिस्क्राइब कर देते हैं। वैक्सीन लार्ज एनिमल के लिए फ्री है, सरकार देती है, हम डोर टू डोर जाके लगाते हैं। स्मॉल एनिमल या पेट्स के लिए वो नहीं है, उसके लिए हम प्रिस्क्राइब कर देते हैं।
जानवरों के इलाज की व्यवस्था करना राज्य सरकारों की जिम्मेदारी है। वही अस्पताल के लिए जमीन और इलाज की दूसरी सुविधाएँ मुहैया कराना उनका ही फर्ज है।
बेजुबान जानवरों को सुरक्षित रखने के लिए भले ही सरकार ने नियम कानून बनाए हों, लेकिन उन्हें अमली जामा पहनाने में प्रशासन विफल होता नजर आ रहा है। अब इन सरकारी अस्पतालों की खस्ता हालत को देख सरकार की ही मंशा पर सवाल खड़े हो रहे हैं। फरीदाबाद से GROUND REPORT के लिए कैमरा पर्सन नारायण के साथ अनु दीवान।
तो ये तो साफ है कि देश में जानवरों के इलाज का सही इंतज़ाम नहीं है। आलम यह है कि न कर्मचारी हैं न डॉक्टर्स हैं, और आंकड़े ये भी बताते हैं कि चौवालीस हज़ार पशुओं पर सिर्फ एक डॉक्टर मौजूद है।
जानवरों के इलाज के लिए राज्य सरकारों ने अस्पताल तो खोले हैं, वहाँ लेकिन सुविधाओं का हाल दयनीय है। पशुओं की तादाद की तुलना में देखें तो हालत और खराब नजर आती है। पूरे भारत में जानवरों के लिए बासठ हजार छह सौ इक्कीस अस्पताल, डिस्पेंसरी और मोबाइल वैन हैं, जहां राजस्थान में सबसे ज्यादा करीब 5,642 अस्पताल, डिस्पेंसरी और मोबाइल वैन हैं, तो उत्तर प्रदेश में 5,099, कर्नाटक में 4,215, पंजाब में दो हज़ार आठ सौ सत्तानवे, केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ में सिर्फ 13 और दादरा नगर हवेली में सिर्फ एक अस्पताल है।
सबसे पहला मेन कारण तो इसका ये है कि जो वेटनरी प्रैक्टिस है वो राज्य सरकार के द्वारा रेगुलेट होता है। सो, राज्य सरकार के द्वारा रेगुलेट होने की वजह से क्या होता है कि राज्य सरकार में के द्वारा फंडिंग काफ़ी कम होती है और इस फील्ड को काफ़ी नेगलेक्ट किया जाता है। सेंट्रल कोई सेंट्रल बॉडी ना होने की वजह से इसका रेगुलेशन काफ़ी पुअर है और मेन चीज़ है फंडिंग। सो फंडिंग की वजह से लोगों में अवेयरनेस कम आती है और राज्य सरकार के अनदेखे होने की वजह से कि इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी पुअर डेवलप है। इसी वजह से veterinary hospitals और वेटनरी फैसिलिटीज़ की कम कंडीशन काफ़ी बेकार है और लोगों में अवेयरनेस की भी काफ़ी कमी है।
पशुओं के डॉक्टरों की भी भारी कमी है। भारत में करीब तिरसठ हजार रजिस्टर्ड वेटरिनरी डॉक्टर हैं। जानकारों के मुताबिक अपने देश में चौवालीस हजार पशुओं पर केवल एक डॉक्टर मौजूद है।
वेटनरी काउंसिल ऑफ INDIA का जो आज की डेट में ऑफिस है उस पर ताले पड़े हुए हैं, वहाँ कोई काम नहीं हो रहा है। जो उनके फंक्शंस हैं जैसे कि all India pre veterinary test hold करना, जिसमें चौरासी हज़ार स्टूडेंट्स अपीयर होते थे, वो सब निलंबित कर दिया गया है, वो कोई टेस्ट हो ही नहीं रहे हैं।
जानवरों के लिए काम कर रही गैर सरकारी संस्थाओं के मुताबिक ये समस्या आने वाले समय में गंभीर रूप ले सकती है। वेटरनरी काउंसिल ऑफ INDIA के पूर्ण गठन का मामला लटका हुआ है। वेटरनरी काउंसिल ऑफ INDIA पशुओं की पढ़ाई के लिए नए SCHOOL कॉलेज खोलने की अनुमति देता है, लेकिन साल 2015 से ना तो इस काउंसिल का पूर्ण गठन हुआ और ना ही तय प्रक्रिया के तहत कोई इम्तिहान लिया गया।
एक तरफ जानवरों की आबादी बढ़ रही है तो दूसरी तरफ उनके इलाज के लिए डॉक्टर्स की तादाद कम होती जा रही है। अब अगर इस मुद्दे पर सरकार चुप्पी साध ले तो आने वाले समय में ये स्थिति कहां से कहां पहुंचेगी, इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है। दिल्ली से GROUND REPORT के लिए अनु दीवान।
तो चौवालीस हज़ार जानवरों पर सिर्फ एक डॉक्टर मौजूद है, तो जानवरों के अस्पतालों की हालत ऐसी क्यों है? क्यों सरकारें इतनी बेरुखी दिखा रही हैं अनु?
अमृता, जब हमने फरीदाबाद के अस्पताल के बारे में हम वहाँ गए, हमने जानने की कोशिश की ये अस्पताल कितना पुराना है, तो वहाँ के डॉक्टर्स ने कहा कि ये बहुत बेहद पुराना अस्पताल है, काफ़ी दशक पुराना है, लेकिन उसकी स्थिति देख ऐसा लगता नहीं था कि उसके ऊपर सरकार ने कभी कुछ ध्यान दिया होगा, क्योंकि जब एक अस्पताल पुराना होता है तो उसमें ज़ाहिर है ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटीज़ होती हैं। लेकिन अगर हम देख रहे थे वहाँ पे कि इवन जो लैब बनने की बात थी वो अभी बन रही थी।
हम्म।
मतलब आप ये देखिए कि अगर अस्पताल इतना पुराना है तो फैसिलिटीज़ के नाम पे वहाँ ज़ीरो है।
हम्म।
डिस्पेंसरी बनाई हुई है लेकिन डिस्पेंसरी में दवाइयाँ नहीं हैं, अपने रैक्स पड़े हुए हैं, इधर उधर का सामान पड़ा हुआ है लेकिन दवाइयाँ नहीं। डॉक्टर्स ने कौन सी बातें हमें बताई कि ये अस्पताल जो बनाया गया था वो बड़े जानवरों के लिए बनाया गया था, लेकिन आज आजकल आज की आज का माहौल ये बन गया है।
लेकिन आजकल छोटे जानवरों का वहाँ पे इलाज हो रहा है। तो ये तो साफ है कि सरकारों की बेरुखी है इस तरफ।
हम्म।
लेकिन मैं ये भी जानना चाहती हूँ कि बहुत दिनों से आपकी रिपोर्ट भी बताती है कि करीब दो साल हो गए जब वेटनरी काउंसिल ऑफ INDIA का कोई चुनाव नहीं हुआ और यहाँ तक कि जो नए स्टूडेंट्स आने थे पढ़ने के लिए वो भी नहीं आए, तो ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों नहीं हो रहे हैं चुनाव?
आ, इस बारे में जब हमने जानने की कोशिश की कि वेटनरी काउंसिल ऑफ INDIA क्या करता है और ये क्यों नहीं हो रहा, तो हमें ये बताया गया कि जो GOVERNMENT का काम होता है वेटनरी काउंसिल ऑफ INDIA का गठन करना, जो कि हर साल रिव्यू होता है।
हम्म।
एक एक्ट है veterinary council of India act 1984, उसमें क्या होता है कि हर साल जो है वेटनरी काउंसिल ऑफ INDIA उसको रिवैम्प किया जाता है, उसके लिए चुनाव होता है। लेकिन पिछले दो साल से यानी 2015 के बाद ना तो इसमें कोई चुनाव हुआ, ना तो इसमें कोई प्रेसिडेंट का सिलेक्शन हुआ या उसको अपॉइंट किया गया।
हम्म।
एक प्रेसिडेंट जिस तरह से हमें जो संस्थाएं हैं इस पे जो काम करते हैं उन्होंने बताया कि प्रेसिडेंट लेकर आए, बनाया गया, लेकिन उसकी जो नियुक्ति थी उसको रद्द कर दिया। ये कह के कि ये प्रोसीजर के तहत नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
अभी फिलहाल वहाँ पे ऐसा कोई मान्य कोई व्यक्ति नहीं है जो कि चुनाव कराए, काउंसिल का गठन करे और जो ऑल INDIA एग्जामिनेशन है जिसके तहत डॉक्टर्स का सिलेक्शन होता है, इंस्टीट्यूट का।
मतलब डॉक्टर्स का सिलेक्शन भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि एग्जाम नहीं हो पा रहा है, क्योंकि वेटनरी काउंसिल ऑफ INDIA का चुनाव नहीं हो पा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। तो आपने देखा न सिर्फ इंसानों के अस्पताल का हाल बल्कि जानवरों के अस्पताल का हाल भी उतना ही बुरा है। इसी के साथ अभी रुकेंगे हम एक ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद लौटेंगे तो दिखाएंगे एक जुनूनी इंसान की कहानी जिसने वर्सोवा बीच की बदली रंगत। हफ्ते के मुद्दे में इस बार हम बात कर रहे हैं जल संकट की। गर्मियां बढ़ने के साथ ही देश में जल संकट बढ़ने लगता है और पानी की समस्या पूरे देश में सामने आने लगती है। लेकिन आज हम इस कड़ी में दिखा रहे हैं उड़ीसा के Kalahandi इलाके की कहानी। जी हाँ, Kalahandi इलाके में लोगों को बूंद बूंद पानी के लिए मीलों का सफ़र तय करना पड़ रहा है और आलम यह है कि 15 लाख हेक्टेयर से ज़्यादा की जो फसल है वो सूख चुकी है।
ओडिशा का Kalahandi देश के सबसे गरीब पिछड़े इलाकों में शुमार है। अब गर्मी बढ़ते ही यहाँ के देहाती इलाकों में पानी का संकट गहरा गया है। आजकल यहाँ के लोगों के लिए दिन की शुरुआत ही पानी के लिए जद्दोजहद से होती है। कई किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद अक्सर उनकी तलाश गंदे पानी पर खत्म होती है।
हमारा पीने का पानी बहुत असुविधा हो रहा है। हम दो किलोमीटर पैदल में नदी को आ रहे हैं और पीने का गंदा पानी को भी लेके जाते हैं। हमारा बहुत परेशान हो रहा है। हमारा बाल बच्चा लोग SCHOOL जाने से भी लेट हो रहा है, बहुत परेशान से SCHOOL जाते हैं।
Kalahandi के देहातों में ज्यादातर हैंडपंप बंद हो चुके हैं। यहाँ के ग्रामीण इलाकों में 18,745 ट्यूबवेल हैं। इनमें से 30% सूख चुके हैं। देहातों में पानी की आपूर्ति के लिए दो सौ पैंसठ पाइप सिस्टम हैं, जिनमें से ज्यादातर काम नहीं कर रहे। उदंती, संदूल और रेत नदियों में पानी का बहाव बिल्कुल ठहर गया है। खेतों में लंबी लंबी दरारें इस इलाके में जल संकट की भयावहता की झलक हैं।
नदी लगभग दो किलोमीटर है और हमें लाने के लिए बहुत तकलीफ होती है। मैं मैट्रिक पढ़ती हूँ और मेरा पानी लाने पे ही सारा समय व्यर्थ होता है।
तेज गर्मी से जलाशय सूख रहे हैं और पानी का संकट विकराल रूप लेता जा रहा है। मई जून में ओडिशा में प्रचंड गर्मी पड़ती है। अगर अभी ऐसा हाल है तो आने वाले वक्त में यहाँ के लोगों की जिंदगी कैसी होगी, हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते। ओडिशा के Kalahandi से ground report, Rajya Sabha TV.
देश भर में पिछले 10 दिनों तक चले किसान आंदोलन के बाद ये बहस तेज हो चली कि आखिर किसानों का गुस्सा इतना तेजी से फूटा क्यों। तमाम जानकारों ने अंदाज़ा लगाया कि शायद नोटबंदी की वजह से सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ किसानों का और इसलिए किसान इतने गुस्से में हैं। सिर्फ जानकारी ही नहीं, रिजर्व बैंक ऑफ INDIA भी इस बात को सच मानता है। आइए देखते हैं खास रिपोर्ट।
मंदसौर के रहने वाले गफ्फार अगली फसल बोने की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन इसके पहले उनके सामने एक बड़ी मुश्किल आई। उन्होंने पिछले महीने गेहूँ की फसल बेची, लेकिन मंदसौर मंडी में व्यापारी ने उन्हें नकद की बजाय चेक दे दिया। इससे अपनी ही मेहनत की रकम हासिल करने में गफ्फार को तीन सप्ताह लग गए।
अगर पच्चीस सौ रुपये उसको एक कुंटल सोयाबीन का मिलता भी है तो वो आठ दिन तक बैंक में घूमता है, नहीं तो पाँच सौ रुपये का वो खर्चा कर देता है, दो हज़ार रुपये शायद उस पर बचते हैं। तो क्या करेगा किसान इस हालत में? बहुत मजबूर हो गया किसान। इसी मजबूरी से किसानों ने ये हालत करी है।
ज्यादातर किसानों की ऐसी ही शिकायतें हैं। किसानों का कहना है कि ज्यादातर गाँवों में बैंक नहीं है। चेक मिलने पर नकदी के लिए किसानों को अपने घर से दूर मौजूद बैंकों के कई चक्कर काटने पड़ते हैं। मंदसौर मंडी के व्यापारी भी किसानों की राय से इत्तेफाक रखते हैं।
उसने माल बेचा दो हजार रुपये का, तो आखिरी में आके जब बैंक जाता है उसका पैसा जमा कराने में और निकालने में उसके पास बचेगा पंद्रह सौ रुपये, पाँच सौ रुपये उसका खर्चा हो जाएगा।
किसान क्या बैंक में कभी गया नहीं, तो उसको क्या है बैंक में जो आज माल लाया उसका पाँच सात दिन में पेमेंट हो पाता है, तो इससे भी वो बड़ा परेशान है। इस कारण भी वो इस चीज़ की ओर अग्रेसिव हुआ है कि क्या करें ऐसे में, तो इसलिए उनकी जो मांगे हैं आंदोलन वगैरह ये इसीलिए कर रहे हैं कि इनकी इसमें ये भी डिमांड है सब उनको नगद पेमेंट मिला जाए।
रिजर्व बैंक ने पिछले हफ्ते मौद्रिक नीति समीक्षा के साथ जारी बयान में कहा कि हर सीजन की तरह मंडियों में ऊँची आवक से पिछले साल जुलाई से सब्जियों के दाम में गिरावट आई। नोटबंदी के दौरान आपात बिक्री के कारण इन चीजों के भाव अत्यंत निचले स्तर पर चले गए। आ रहे आंकड़ों से संकेत मिलता है कि खाद्य पदार्थों के मूल्य निर्धारण पर नोटबंदी के अस्थायी प्रभाव लंबे खिंचे हैं। जानकारों की भी राय है कि नोटबंदी ने कृषि बाजारों पर बुरा असर डाला है।
चेक से यहाँ अनपढ़ किसान ज़्यादा है और किसान ज़्यादा जानता नहीं है कि चेक क्या होता है, बैंक जाना पसंद नहीं करता है। अब उसकी हालत ऐसी हो गई कि बड़े बड़े साहूकारों से पैसे लेना चालू कर दिया उसने।
बाजार था, उस बाजार को नोटबंदी के कारण ऐसा कर दिया कि वहाँ की भी वहाँ कोई खरीदार नहीं बचा। तो इस हालत में किसानों की स्थिति बहुत ही बदतर हो गई है, किसान मरने की स्थिति में है। इसी का नतीजा है कि इस साल सबसे ज़्यादा आत्महत्याएँ हुई।
अब मौजूद आंकड़ों से साफ है कि नोटबंदी पर कृषि पैदावार पर असर नहीं पड़ा, लेकिन इससे बने हालात का सामना पैदावार बेचने के समय किसानों को करना पड़ रहा है।
नोटबंदी के बाद आई पहली फसल के मंडी में ग्राहक तो मिल रहे हैं, लेकिन किसान को नगद भुगतान करने के लिए सरकारी नियमों की वजह से कोई तैयार नहीं है। ऐसे में अपनी फसल का दाम प्राप्त करने के लिए किसान को कई बार कई कई दिन तक बैंकों के चक्कर काटने पड़ते हैं और जानकारों का मानना है कि ये नकदी की कमी इस आंदोलन के उग्र होने के पीछे सबसे अहम कारणों में से एक है। Ground Report के लिए मंदसौर से कैमरामैन संजय कुमार के साथ रविंद्र सिंह शोरान।
इंसान अगर ठान ले तो मुश्किल से मुश्किल काम भी आसान हो जाता है। इसी की एक मिसाल बने मुंबई के वकील अफरोज़। उन्होंने अपनी इस जुनून से वर्सोवा बीच की रंगत बदल बदल डाली। आइए देखते हैं उनकी कहानी।
मुंबई की मशहूर वर्सोवा बीच साल भर पहले तक यहाँ कूड़े का अंबार दिखाई देता था, लेकिन पेशे से वकील अफरोज शाह और उनके साथियों ने इसे साफ करने की ठान ली। इस काम में पिचासी हफ्ते का वक्त लगा। आखिरकार मेहनत रंग लाई।
जब समुंदर की यह हालत देखी तो हमने सोचा इसको अब करना चाहिए कुछ। बीइंग ए लॉयर, मैं लॉयर हूँ बॉम्बे हाई कोर्ट में। आ, क्या करता, कोर्ट जाता, क्या करता, कंप्लेन करता बीएमसी को, क्या करता, हाथ में ग्लव्स पहनता। मैंने जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स ने जो बताया, ग्लव्स पहन के आ गया। गांधी जी बोलते थे बी द चेंज, फील्ड पे आप आ जाइए। मैंने ग्लव्स पहन के क्लीनिनेस शुरू किया।
बीच पर कूड़े की वजह से लोगों ने यहाँ पर आना बंद कर दिया था, लेकिन अब सूरत बदल चुकी है। यहाँ के लोग इस कारनामे पर हैरान हैं।
मेरे पास अल्फाज ही नहीं है, मुझे इतनी खुशी हो रही है ये बीच देखने के बाद। आपको भी लग रहा है कि ये कोई INDIA का बीच है। I am so proud कि ये मुंबई का सबसे ब्यूटीफुल बीच है। और जो हमारी मेहनत है, अफरोज का जो सपना था, अफरोज का जुनून और उसका जो जज्बा, उसके साथ हम सब वॉलंटियर जुड़ गए। सारे वॉलंटियर्स की मेहनत ये रंग लाई है और इतनी खुशी हो रही है कि बयान नहीं कर सकते हम।
अफरोज और उनके साथियों को इस काम के लिए संयुक्त राष्ट्र से भी सराहना मिली। वर्सोवा अभियान की तर्ज पर यूएन ने कई अफ्रीकी और दक्षिण एशियाई देशों में भी ऐसे अभियान चलाने का ऐलान किया है। मुंबई से ground report, Rajya Sabha TV.
Ground report में बस इतना ही। नमस्कार।